कई बार मैं देखता हूँ कि बहुत से लोग उनके रास्ते पर भीड़ लगाए रहते हैं जो गॉडमैन की पूजा करते हैं। तो एक बार मुझे लगता है कि ये लोग उनकी पूजा क्यों कर रहे हैं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि वह गॉडमैन कितना शक्तिशाली और बुद्धिमान है। वह उन्हें विश्वास दिलाने में सफल रहा कि मैं भगवान हूँ। तो यह भी एक बुद्धिमानी है। तो क्या यह ऐसा देश है जहाँ लोग इतने मूर्ख हैं कि वे बस एक इंसान के पीछे जा रहे हैं? और मूर्ख शब्द कहना ठीक नहीं है, लेकिन एक इंसान का अनुसरण करना और उसे भगवान की तरह देखना, या वह गॉडमैन इतना बुद्धिमान है कि यह उन्हें विश्वास दिला देता है।
देखिए, ये गॉडमैन शब्द मीडिया का बनाया हुआ शब्द है। मैंने कहीं कोई ऐसा व्यक्ति नहीं देखा जिसने दावा किया हो कि मैं गॉडमैन हूँ। मैंने मैन देखे हैं और मैंने गॉड डैम मैन देखे हैं। मैंने कहीं कोई गॉडमैन नहीं देखा। क्या आपने कहीं गॉडमैन देखा है? हेलो, किसी ने भी? नहीं। कोई वहाँ बैठा है, कोई और। अभी हम मालवीय जी को माला पहनाएँगे। क्या वो एक भगवान है? नहीं, उन्होंने कुछ ऐसा किया जिसका हम सम्मान करते हैं। उन्होंने कुछ ऐसा किया जिसकी हम कद्र करते हैं, तो हम माला पहनाकर उनके लिए अपना सम्मान दिखाते हैं। अरे, आपने उन्हें माला पहनाई तो आपने उन्हें देवता बना दिया। हाँ, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन में कुछ ऐसा किया जिसका हम सभी को फायदा हुआ और हमें उसकी कद्र है, तो हम उनके आगे सिर झुकाते हैं। तो ये यहाँ अलग-अलग तरह के तर्क हैं। मत सोचिए कि सिर्फ एक तर्क है। एक निचले स्तर का तर्क है, थोड़ा ऊँचा, बहुत महीन तर्क भी होता है। अब लोग जो ऊपर देखकर पूजा करते हैं, ये कहते हुए कि हमारे भगवान वहाँ ऊपर हैं, और वो आपको ठीक लगता है, क्योंकि पहले तो ये सारा ऊपर वाला बिजनेस, पहली चीज तो आप, क्या आप एक गोल ग्रह पर रहते हैं? हम्म, आपको यकीन है? ठीक। धरती गोल है और हर समय घूमते रहती है। अगर आप ऊपर देखते हैं तो निश्चित ही आप गलत दिशा में देख रहे हैं। आप नॉर्थ पोल पर भी नहीं हैं, आप काशी में हैं। आप इस तरह हैं, हर समय गलत दिशा में देखते हुए, सब 360 डिग्री।
So, do you know in this cosmos which side is up?
तो क्या आप जानते हैं इस ब्रह्मांड में ऊपर किधर है? क्या कहीं उसका निशान है इस ओर ऊपर? नहीं। तो आप ये भी नहीं जानते कि कौन सी तरफ ऊपर है, लेकिन आप जानते हैं कि कौन ऊपर है। मेरे ख्याल से ये बहुत मूर्खतापूर्ण है। तो इस संस्कृति में हमने आपको सिखाया कि आज ये आधुनिक विज्ञान भी, मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें, चाहे आप एक परमाणु लें या ब्रह्मांड या पूरा ब्रह्मांड, निन्यानवे दशमलव नौ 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 की जो भी संख्या हो, वो वास्तव में खाली है। परमाणु में बस थोड़ा सा पदार्थ है, आप ये जानते हैं? क्या आपका विषय क्या है? माफ कीजिए,
Oh.
आप सारी गलत चीजों के लिए बहस कर सकते हैं। खैर, ये विज्ञान है
Да.
कि निन्यानवे प्रतिशत से अधिक, निन्यानवे दशमलव नौ, ग्यारह या चौदह बार या ऐसा कुछ, मुझे सटीक संख्या नहीं पता, परमाणु का उतना हिस्सा खाली जगह है, सिर्फ थोड़ा सा पदार्थ है, बहुत ही कम, छोटी सी चीज, छोटी सी चीज में भी ये बहुत छोटा है। यही चीज ब्रह्मांड के बारे में भी सच है, उसमें भी यही अनुपात है, निन्यानवे प्रतिशत से ज्यादा खाली जगह है। सिर्फ तारों और ग्रहों और तारामंडलों के कण, नन्हे कण हैं, बाकी सब खाली जगह है। लेकिन ऐसा लगता है कि इस खाली जगह की अपनी बुद्धिमत्ता है कि वो इस सारे भौतिक पदार्थ को एक तरह से घुमाते रहती, क्योंकि हम कितना भी अध्ययन कर लें, हम देखते हैं ये भौतिक पदार्थ खुद में जरूरी बुद्धिमत्ता नहीं रखता। साफ है कि कुछ और उसे चलाता है। तो उसे समझाने का साधारण बचकाना तरीका यह है कि वहां ऊपर एक आदमी बैठा है और सब कुछ मैनेज कर रहा है। लेकिन जब आप ब्रह्मांड का आकार देखते हैं तो एक आदमी का चीजें मैनेज करना स्वाभाविक रूप से संभव नहीं है। आज महिलाएं बहस कर रही हैं, वो एक महिला क्यों नहीं हो सकती? हाँ, मैं अमेरिका के नैशविल शहर में लोगों के एक समूह से बात कर रहा था। मैं उन्हें एक चुटकुला सुना रहा था। उस चुटकुले में मैंने भगवान को एक पुरुष की तरह संबोधित किया। तुरंत महिलाएं खड़ी हो गईं। क्या आप मानते हैं कि भगवान एक पुरुष हैं? वो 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 मैं जानता हूं कि मैं किस झमेले में पड़ गया हूं। मैंने कहा, मैं सिर्फ एक चुटकुला सुना रहा था। वो बोली, नहीं, आपने उन्हें पुरुष की तरह संबोधित किया। अब अमेरिका में एक बड़ी बहस चल रही है कि भगवान महिला क्यों नहीं हो सकते। पिछले चुनाव में उन्होंने इसे सुलझाने की कोशिश की, लेकिन आप नतीजे जानते हैं। फिर ऐसे तर्क भी हैं। देखिए, आपने ईदी अमीन के बारे में सुना है? ईदी अमीन, युगांडा वाला। ईदी अमीन ने घोषणा की भगवान काले हैं। मैं उनसे सहमत हूं, क्योंकि अगर गोरे आदमी के भगवान गोरे हो सकते हैं तो काले आदमी के भगवान काले क्यों नहीं हो सकते? तो अमेरिका के दक्षिणी चर्चों में एक बड़ी बहस हो रही है, भगवान गोरे हैं या काले। असल में बहस हो रही है।
पिछले चुनाव में उन्होंने ये मामला सुलझाने की कोशिश की थी। वो सफल नहीं रहे। मगर भारत में हम जानते हैं कि भगवान सांवले हैं,
Yeah.
क्योंकि वो लोग नहीं जानते, क्योंकि उन जगहों पर भगवान ने सिर्फ़ अपने दूत, बेटे या किसी और किसी और को भेजा था। यहाँ भगवान खुद आए नौ बार।
Now, now, now.
खासकर वो भारतीय जो देश के बाहर रहते हैं, इसे लेकर बहुत गर्व महसूस करते हैं, भगवान हमारे देश में नौ बार आए। तो मैं उन्हें याद दिलाता रहता हूँ कि ऐसा इसलिए क्योंकि भगवान भारतीयों को लेकर किसी और पर भरोसा नहीं कर सकते। वो जानते थे, वो जानते थे कि उनका बेटा, उनका दूत कोई भी भारतीयों को ठीक नहीं कर सकता, इसीलिए वो खुद आए नौ बार और वो असफल रहे। देखिए, नौ बार या दस बार आप बहस कर सकते हैं, असफलता पर बहस नहीं हो सकती, है ना? असफलता बहुत साफ़ दिखती है, है कि नहीं? तो हम इन चीजों के बारे में लगातार बात करते रह सकते हैं, लेकिन आपके विश्वास सांस्कृतिक रूप से महत्वपूर्ण हैं, अस्तित्व के स्तर पर नहीं। तो आपको यह समझना होगा कि यह एक बिना भगवान की संस्कृति है। यहाँ हम उन लोगों का सम्मान करते हैं जिन्होंने हमारे जीवन में योगदान दिया। हमारे माता पिता, हम उनके आगे सिर झुकाते हैं। अगर आप देखें, अगर शिव भी आए, आप यही करेंगे, है ना? है कि नहीं? अगर आप एक पेड़ भी देखते हैं, हम यही करते हैं। अगर आप गाय को भी देखते हैं, हम यही करते हैं। यहाँ तक कि सांप को भी। गाय हमें दूध देती है, इसलिए हम सर झुकाते हैं। सांप, क्योंकि उसने आज हमें काटा नहीं, हम सिर झुकाते हैं। मैं कह रहा हूँ कि जो हम भगवान के साथ करते हैं, हम वही काम आदमी, औरत, बच्चा, जानवर, हर किसी के साथ करते हैं, है कि नहीं? फिर आप किसी एक आदमी को गॉडमैन क्यों बोल रहे हैं? हम हर किसी के आगे सिर झुका रहे हैं, है ना?